Hello civil engineers, I hope सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे, अच्छे कंडीशंस में होंगे। तो आज का टॉपिक जो है हमारा वो है what is HiddenBeam और Concealed Beam क्या होते हैं। तो ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो फ्रेशर है, जिनको अभी पता नहीं है कि concealed beam, HiddenBeam, hatch beam, इनको काफ़ी नाम से बुलाया जाता है। और इनका एडवांटेजेस बताऊंगा, क्यों ज़रूरी है देना, इनमें आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है जब हैच बीम प्रोवाइड करना है और कहाँ-कहाँ ये दिए जाते हैं। HiddenBeam से आपको सामने क्लियर ही हो रहा होगा, HiddenBeam हो गया कि मतलब वो जो बीम आपको दिखेंगे नहीं, मतलब एक लटक नहीं दिखेगी। आपने कोई भी कंस्ट्रक्शन देखी होगी बीम की, स्लैब से नीचे एक टी बीम होता है जो लटक बीम नीचे बीम दिख रहा होता है, लेकिन हैच बीम या स्लैब बीम क्या है वो आपको कभी भी नीचे नहीं दिखेंगे। मतलब HiddenBeam हो गए कि स्लैब के अंदर ही बीम दिया जाता है, उनकी पिक आपको सामने फोटो शो भी हो रहा होगा कि वो अंदर ही रहते हैं स्लैब के, मतलब उनका सरिया जो प्रोवाइड किया जाता है वो स्लैब के साथ में ही प्रोवाइड किया जाता है। और जब स्लैब कास्ट होती है साथ साथ में HiddenBeam भी कास्ट हो जाते हैं, उनकी कोई भी लटक नीचे नहीं रहती। इनको हम Concealed Beam भी बोलते हैं। और इनकी जो थिकनेस होती है वो सेम होती है, जितनी थिकनेस स्लैब की होगी, अगर 125 एम एम की स्लैब है तो 125 एम एम का ही वो बीम होगा। तो इसको अगर और अच्छे से समझे हम क्यों प्रोवाइड करते हैं HiddenBeam. देखो कहीं कहीं स्पैन बड़ा होता है और आपको लोड डिस्पर्स्ड करना होता है स्लैब का, तो उस केसेस में क्या किया जाता है, जहाँ आपको जहाँ भी क्लियरेंस चाहिए ज़्यादा कि आपका जो रूम की हाइट हो वो ज़्यादा हो, आपको फॉल सीलिंग प्रोवाइड नहीं करनी है तो नीचे लटक बीम दिखे नहीं, बीम नीचे दिखने नहीं चाहिए, तो उस केसेस में हम क्या करते हैं Concealed Beam या HiddenBeam प्रोवाइड कर देते हैं। ना तो वो नीचे दिखेंगे, एक तो जो स्लैब का लोड होगा प्रॉपरली जहाँ कॉलम होंगे, जहाँ तो जो Concealed Beam होंगे वो कॉलम पे भी बिठाए जाते हैं, या जो दीवारें होती हैं मोस्टली जो Concealed Beam दिए जाते हैं वो दिए जाते हैं जो हमारा लोड बेरिंग स्ट्रक्चर होता है, जहाँ ईंटों का काम किया जाता है और गांव वगैरह में आपको Concealed Beam देखने को ज़्यादा मिलेंगे, वहाँ मोस्टली Concealed Beam दिए जाते हैं। और दूसरी चीज़, जहाँ आपके क्लियरेंस चाहिए ज़्यादा, मतलब आपका जो हाइट होगी तो अगर 3 मीटर रखी है तो नीचे लटक बीम नहीं आना चाहिए, मतलब रूम की हाइट ज़्यादा होनी चाहिए, तो वहाँ भी हम इस चीज़ को प्रोवाइड करते हैं। तो एक अच्छा है ये, एक तो ना तो आपकी जो नीचे लटक दिखेगी, और मोस्टली जहाँ आपने देखे होंगे कटआउट प्रोवाइड करते हैं हम, जो स्लैब में प्रोवाइड करते हैं, छज्जास होते हैं उसमें, तो वहाँ भी हम क्या करते हैं Concealed Beam देते हैं। अगर एडवांटेजेस की बात करें अगर हम, तो यहाँ आप देख सकते हो, एक तो ये फॉर्म वर्क का खर्चा बच जाएगा, और अगर लटक बीम होगी तो उसको साइड पे फॉर्म वर्क करनी पड़ेगी, नीचे प्रॉप्स प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, एक तो लेबर का भी खर्चा होगा, मटेरियल का भी खर्चा होगा। लेकिन Concealed Beam में आपकी स्लैब की शटरिंग होगी, उसी पे वो रेस्ट होगा, वहाँ पे सरिया बांधना है और डायरेक्ट माल डाल देना है, उसमें कोई ज़्यादा शटरिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। एक तो it save on floor height clearance, वही जैसे मैंने पहले बताया, हाइट भी जो फ्लोर की होगी क्लियरेंस वो भी बची रहेगी। और भी काफ़ी चीज़ें हैं जिससे जो मतलब देखने में भी एक अच्छा लगेगा, प्लेन सी स्लैब आपको लगेगी अगर आप फॉल सीलिंग नहीं करते हो। अगर फॉल सीलिंग करनी है तो आप दे सकते हो लटक Beam, लेकिन उसमें आपका खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो यही आज का टॉपिक आपको I hope आपको समझ आ गया हो कि HiddenBeam या Concealed Beam क्या होते हैं। इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछा जाता है और एक आपको एज ए फ्रेशर आपको ये चीज़ पता भी होनी चाहिए। Thank you guys, please channel को सब्सक्राइब करो और लाइक करो।